आज हम आपको इस वीडियो के जरिए गुरुजी के संगीत में जीवन के बारे में बताना चाहेंगे कि कैसे उन्होंने भार्पिय शास्त्रिय संगीत की प्रगती में अपना योगदान दिया और अपना समपूर्ण जीवन संगीत की सेवा में समपित किया सर्व प्रथम गुरुजी का जनम 1 सिटंबर 1923 को हुआ वे मनवाल के रहने वाले थे जो की डिस्ट्रिक पठान कोट में है उनको शुरू से ही संगीत में काफी रुची थी परंतु जब तक इसी योग्य गुरु के दोरा संगीत ना सिखा जाए तब तक संगीत के साव को भी समझ पाना मुश्किल होगा यही कारण से संगीत सीखने की उनकी तीपर इच्छा उनको ले पहुंची गुरु हरबजनलाल जी के पास और पंडित अमरनाथ जी के पास गुरु जी का मानना था कि स्वर और भगवान का एक दूसरे से बहुत गहरा संबंध है वे अपने विद्यार्थों को इस तरीके से सिखाते थे कि उनके स्वर साधना भी हो जाए और स्वर सामना के जरिये वे भगवान का नाम भी ले ले गुरु हरभजनलाल और पंडित अमरनाथ जो की गौलिर गराने के गायक थे गौलिर गराना संगीत का एक सूपरसिद गराना जो की अपनी विशेष्टाओं के लिए प्रसिद है गुरु जी ने ख्याल गायकी गुरु हरभजनलाल जी से सिखी और पंडित अमराज जी के पास भी वे निरंतर जाते रहते थे जो की चमबा में रहते थे गुरुजी के पास अपने गुरुओं के दी हुई दिक्षा तो थी ही परन्तु उनके अपने तरीके उनके संगीत को और भी परभावशाली बनाते थे उनको संगीत शास्तर में भी बहुत रुची थी उन्होंने बहुत से संगीत शास्तरों का ध्यन किया और अपने संगीत को सक्षम बनाया वे शास्तिर्य गायक के साथ साथ एक शोध घरता भी थे उनको ये तीवर इच्छा थी कि सबको संगीत की सही शिक्षा मिले और संगीत का जादा से जादा परचार हो इसी कारण से उन्होंने अपने 48 वर्ष की उमर में सन 1971 में पंडित अमरनाथ म्यूजी कोलेज की स्थापना की जो की पठानकोट में है वे दिन रात यहां संगीत की क्लासिस लेते थे कहते हैं कि गुरुजी नहीं पठानकोट में संगीत की शुरुआत की थी उनके शिक्षण में कई विद्यार्थियों ने शिक्षा हासिल की और अपना करियर बनाया परन्तु उनका शागिर्द बनना इतना सरल नहीं था जब तक कि उनकी इच्छा नहों वे संगीत के पुजारी थे और विद्या का दान उसी को देते थे जो इसके काबिल हो गुरुजी ने अपने जीवन में ऐसी संगीतिक रचनाय बनाई जो की ना कोई बना सकता था और ना ही कोई बना सकता है वे जो भी सिखाते थे उनके और उनके गुरुओं दोबारा रचित था जिसमें गुवालियर घ्राने की पूर्ण चाया दिखती थी उनके राग, उनके ख्याल, उनके दुरूपद, उनके धुमार गुरुजी ने 32 वर्ष तक संगीत की क्लासिस ली और अंत में 25 अगस्त 2003 को वे जोती जोत समावे प्रंतु उनकी इच्छा थी कि हर किसी को संगीत की सही शिक्षा मिले आज भी उनके पंडित अमरनाथ म्यूजी कोले में सब कुछ वैसे ही है उनकी रचनाएं, उनके शास्तर और उनकी अन्य जीज़े उनके इस रेष्ट शिश्य पंडित राम शर्मा जी के नेतरितु में सही सलामत है बलकि आज यहां वाइलन, तबला, प्यानो, हर्मोनियम, वोकल, सब कुछ सिखाया जाता है उनकी एक एक बात विद्यार्थियों को बताई जाती है उनकी रचनाए आज भी गई जाती है इस रचनाए जाती है लादर इंथना देडिना इंथन नानला इंथना कि व से चेडिना इंथना इनप MOD यह शुजरे ने नुजरे निय्थना इंथन उनि शणी भीया वर παव Willow जाना यजान वर लुगां वे जाना यजा वारं सेले टॉग लुग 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 हो लुग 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 प्रीघ। झाल भो जुए झाल भो जिखे ब मुझान करके लिवे लोग झाल भी प्रबफेंग तो प्रड्ड कर्डन आ और ये लो गड़ा इंडल अडिवे ब मुझा लेवे लोग मैं अ हाँ दीद दन तन अनलो दे कर दो सके तो सके करिठा किने कर दो सलते कि झाल कर दो है यह सुना है यह सुना है मन का मंदर सुना है यह सुना है सुना है यह सुना है यह मन का मंदर इसमें चरन करो इसमें चरन करो मेरे प्रभू इस लोब मोह से मेरे प्रभू इस लोब मोह से मुझको अच्छे, यह सुना है अच्छे